हले दोस्तों गुड मॉनिंग टो अल ओफिव सपेंड जैसा कि आप लोग ने थमनेलो टाइटल त्रीट कर लियोगे दोस्तों आज यूपी ट्रपलेसी के तरप से कुछ महत्मूर खबर निकल कर राई है लेकपाल भरती परिच्छा को संबन्द में जी हाँ दोस्तों लेकपाल भरती परिच्छा में कितने अभ्यारती होंगे सामिल और कितने परसेंटाइल वालों को मिलेगा मौका लेकपाल भरती के मुख परिच्छा में बैठने के लिए इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें दोस्तों आपके डाउट जो है वह क्लियर हो जाएगा दोस्तों तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो को वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक कर दिया को चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्काइब करकर बेल आइकन कौन कर देना और साथ-साथ वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक सवाल करना चाहूंगा कि आप लोग comment में जरू बताना दोस्तों कि आपका कितना प्रसेंटाइल स्कोर है ठीक है तो comment अभी कर दो भाई कितना आपका स्कोर है ताकि हम भी पता जेले हमारे कितने चात्र है जो यूपी लेकपाल के लिए इलिजबल हो जाएंगे तो चली द दोस्तों इसमें आपको पूरा complete syllabus मिल लाहाल एकपाल का जिसमें आपको ग्राम समाथ के सारे chapter wise question multiple choice question प्रैक्टीस जड़ हिंदी के सारे chapter wise question multiple choice question और प्रैक्टीस इसी तरीके से जीके और हिंदी के भी बहुत सारे question यहां पर डाले गये हैं यहां नोट्स आपको बहुत ज़ जाएगा कि किस लेवल के ग्रामीर परवेस के प्रस्ण पूछे जाते हैं कौन से चैप्टर में कौन से प्रस्ण आएंगे दोस्तों में चीज होती है ग्रामीर परवेस बहुत कम content इसका online available है दोस्तों ग्राम समाज के वो लेकपाल भरती पर इच्छा के लिए ही पूछा है तो आप लोग दोस्तों इस नोट से मदद ले सकते हैं कीमत मात 99 रुपीज है इसकी purchase करने जाएंगे दोस्तों तो ट्रांजक से चार्ज बगर अलगकर 105 या 106 रुपए की पढ़ेगी नोट जो की बहुत किफाईती है दोस्तों आप इससे महंगे महंगी बुक्स जाते ह हैं मार्केट से लेकर आएंगे 300-400 रुपए की और उसको पढ़ेंगे जिसमें बहुत जारी फालतू चीजे भी दे रखती हैं इसमें क्यों निचोड चीजे हैं और बहुत ज़्यादा important question ही दिये गए हैं जो लेकपाल भरती परिच्छा के लिए अथी महत्पून है तो इ आप लोग जल्दी से इसको purchase करने हैं और पढ़ाई शुरू करतो बहुत टाइम ज़्यादा नहीं मिलेगा पर इच्छा की तैयरी करने के लिए लिंक इसकर description box और comment section में दिया गया है वहां साब इसको purchase कर सकते हैं easily चले बढ़ते हैं खबरों में दोस्तों तो यहां पर दे हिस्सा ले सकेंगे इस संबंद में अभी तक कोई अधिकारिक जानकारी नहीं सामने आई है विविन मेडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक P.E.T. में तकरीवन 17 लाख अभ्यारतियों ने हिस्सा लिया था इस और एक सेकर वाई और इन में से 4 लाख अभ्यारती लेकपाल में सामिल होने योग घोसित किये जा सकते हैं जी हां दोस्तों 4 लाख अभ्यारती देखिए चुनाओ का मोहल है ज़्यादा बच्चों को बाहर भी नहीं करेंगे ठीक है अब वो तो बात सही है कि अगर यह ज़्यादा बच्चों को ले लेंगे P.E.T. में तो फिर P.E.T. करान सामिल होने का मौका मिल सकता है जी हां दोस्तों कितने परसेंटाइल 75 परसेंटाइल ठीक है तो आप लोग कॉमेंट करके बताओ आपका कितना परसेंटायल सकोर है सैक्ट अब आप लोग कहांगे किसा रंबर में भताओ कितना अउक हो तो नमबर की बात करें तो 559 पलस 455 पलस अउक्भ Measure पगओ तो आपका परसेंटायल 75 के आस पास पचास से उपर होगा जहां दे बताना ठीक है पचास और पच्पन तक जो चात्र है कम से कम वह अंक वालिया चात्र आविदन करने के योग रहेंगे अब देखिए पीटी का मतलब क्या रहे गया अगर ज्यादा चात्र को बुलाएं ठीक है लेकिन यहां पर उनको चुनाओ भी देखना है अगर देखिए 17, चात्र बैठे थे पीटी में ठीक है अब 17,00,000 में से अगर ये केवल और केवल एक लाख ही चात्र को एलिजिबल करते हैं लेकपाल के लिए ठीक है तो ये बाकी के जो 16,00,000 चात्र हैं ये नराज होंगे और इनका असर चुनाओ पर पड़ेगा ठीक है और सरकार कभी ऐसा कोई देने नहीं लेता है जिससे उसका चुनाओ पर असर पड़े ठीक है भले यहाँ पर पीटी नों लागू किया लेकिन बहुत कम करेंगे तो भी इसमें कम से कम ज्यादा ज्यादा च्छात्र रेनी की कोशिस करेंगे ठीक है तो यहाँ पर जो आपका ये डाउट बना है चार लाग भी बुला सकते हैं छे लाग भी बुला सकते हैं और दो लाग भी बुला सकते हैं तो आप अपना समय क्यों बरबात करो पढ़ाई कभी बरबात नहीं जाती है तैयारी में जुटे रहो भाई तैयारी करते रहो अगर लेकपाल भरती में नहीं बुलाए जाएगा तो और भी सारी विविन भरती ये परिछाएं आएगी आप पीटी में समली तो पीटी एक साल तक वैलिड रहेगा आपका और जितनी विवेकंसी आएगी आप उसमें इलिजबल हो सकते हैं तो तयारी बिल्कुल मत छोड़ो पढ़ो अगर आपका नाम आ गया ठीक है तो आप पष्टाने वाले हैं ठीक है कि भाई मैंने अगर एक महिने जो हमारा समय था जब सलेबस जारी हुआ था तब ही से कर तयारी करता तो सायद मेरा मेंस एक्जाम निकल जाता ठीक है और ये बार-बार मौका नहीं आएगा तो इसलिए मैं आप सभी को यही सलाह दूँगा कि आप तयारी करो पढ़ो थोड़ा ही पढ़ो लेकिन शुरू करो पढ़ाई ताकि आपका जो समय हो यूटलाइज हो खराब न जाये ठीक है लेकपाल भरती में उमीद सब लोग यही बोलना है कि ज़्यादा ज़्यादा चातर को बुलाए जाएगा आप लोग कॉमेंट करके एक पर अपना परसेंटाइज जरू बतन दोस्तो और ये नोट्स में हाइली रेकमेंट कर रहा हूँ भाई 99 रुपीज बहुत ज़्याद हेल्प करने वाला है दोस्तो और आप लोग तैयारी में बिल्कुल जुट जाओ सबसे पहले ग्रामीड परवेस फोकस करो क्योंकि यही आपको टॉपिक है वहां आपको पास और फैल करा सकता है क्योंकि सभी चातर हिंदी जी के तो बहुत विभिन परिच्छों की तैयारी करते आ रहें हिंदी जी के मैथ पढ़ते आ रहें लेकिन ग्राम समाज जो टॉपिक यहां पर दिया गया है वह केवल और केवल लेकपाल भरती में ही पूछा जाता है और लेकपाल भरती के लिए ही तैयारी करेंगे आप ग्राम समाज की तो इसलिए ग्राम समाज ही आपको अब एक बार हमारी चैनल पर जाकर देखो बहुत सारे क्लासेज मिलेंगे आपको महाँ पर साथी साथ टेली ग्राम ग्रूप पर मैंने हर क्लास की पीडियाप भी बेज़ी है और अब आगे भी नोटस मिलता रहेगा फ्री में तो अब लोग टेली ग्राम जाइन को लो साथ चैनल को सब्सक्राइब करकर बेल आइकन को उनके लेना उसके बाद जाना प्लेलिस्ट में और ग्रामी मिली समाज के चैप्टर वाइच प्लेलिस्ट बना हुआ है आपको अब बयुक्तिए आप रहे हैं ऐसी बाद शुकत भी करके अब आई आप इंस्टाग्राम पर भी कॉन्टेट कर सकते हूं कोई अगर प्राब्लम आ रहे है वीडियो का यंठ्स दे शुम्सक्राइब करकिने मिलतेश है नेक्स डे नेक्स वीडियो के शाथ में तब तक के लिए आप हमारे शाथ बने रहें